जहिन दोस्तों, दोस्तों ऐसी क्या नोबत आ गई कि देश के परधान मंतरी को अब एक फिल्म के नाम पे वोट माननी की जरूरत पर गई जी हाँ दोस्तो हमारा देश के परधान मंतरी स्री नरेंदर मोदी दे किरला फाइल के नाम पे वोट माननी की कोशिश कर रहे हैं और जगे जगे पर जाकर ये इस पीज दे रहे हैं लेकिन देश के परधान मंत्री ये बात बोल करके किस तरह से फस्ट गए हैं और किस तरह से विपक्चियों के घेरे में आ गए हैं आगे मैं आपके वीडियो में बताऊंगा सबसे पहले आप इस वीडियो को देखिए आतन की साजिश्ट पर बनी फिल्म केरला स्टोरी कि ये केरला स्टोरी की इन दिनों काफी चर्चा है कहते हैं केरला स्टोरी कि सिर्फ एक राज्जे में हुई कि आतंगबादियों की छद्म नित्यों की साजिशों पर आधारिक है देश का इतना खुपसुरत राज्य जहां के लोग इतने परिश्टमी और प्रतिभास आली होते हैं उस केरला के मैं चल रही आतंकी साजिश्ट का खुलासा ये केरला स्टोरी फिल्म में केरला फाइल्स फिल्म में उसे किया गया है दोस्तो हमारे देश के परधान मंतरी अब एक फिल्म के नाम पर वोट मांगने की कोशिश कर रहे हैं आपको याद है आज से एक साल पहले एक ऐसी मूवी और आये थी जिसका नाम था दा कस्मीर फाइल इसी फिल्म को इसी तरह से बीजेपी के लोग और बीजेपी के पूरे मिनिस्टर इसी तरह से इस फिल्म को प्रोमोट कर रहे थे और फिरी में दिखा करके लोगों के जहन में एक ब्रेनवास करने की कोशिश कर रहे थे लेकिन दोस्तो करनाटक में अब ऐसा कोई मुद्दा बचा ही नहीं है जिसके उपर जिसको लेकर के BGP सरकार वोट मांगे कॉंग्रेस ने भी अपने मेनुस फेस्टू में ये कह दिया है कि अगर हमारी सरकार बनती है तो बजरंग दल को पूरी तरह से बैंड कर दिया जाएगा इसी वज़े से बजरंग दल आज पूरी तरह से कॉंग्रेस के ओफिस में तोर फोर कर रहे है लेकिन बात वो नहीं है बात ये है कि हमारे देश के परधान मंतरी एक फिल्म को ले करके किस तरह से भासन दे रहे हैं और किस तरह से फज गये हैं जैसे कि ये फिल्म मेकर जो है इसको जब पूछा गया कि ये फिल्म जो 32,000 जो लड़कियां जो आप इस फिल्म में दिखाया गया है कि जो लड़की हिंदू से मुसल्मान बनती है और सिरिया एमन जैसे देशों में उसको भेजा जाता है और टेरेडिस जैसे ओर्गेनाजियसन में इसको जोड़ा जाता है तो इसका आधार क्या है इसका लिंग क्या है दोस्तों ये जो फिल्म है ये जो कहानी है ये पूरी तरह से फेक है पूरी तरह से लोगों को ब्रेन वास करने की कोशिस किया जा रहा है क्योंकि ये जो कहानी है अगर तो केरला की है लेकिन अभी एलक्षन करनाटक में है और करनाटक में जागे हमारे देश के परधान मंतरी ये इस पीज देते हैं कि केरला जैसे स्टोरी जो है वो पूरे केरला के लड़कियों पे बेज़ड है ऐसे कहानियों पे बेज़ड है लेकिन सबसे बड़ी बात यह है कि करनाटक में जहां पे करफशन का इसू है तो ये के लरा इस्टूरी को लाप भुसा करके कौन सी बात करना के बात कर रहे है दोस्तों करनाटक हाई कोट ने भी फटकार लगाया है और कहा है कि इस फिल्म के जो सीन है उसको चेंज किया जाए लेकिन दोस्तों आप सोच सकते है जिस फिल्म का बेजड ही बुनियाद ही गलत है बतलब अफ़वाओं पे बेस्ट है उस मूवी के नाम पे हमारे देश के पर्धान मतरी आज वोड़ मांगते हुए फिर रहे हैं दोस्तों आप इस बारे में क्या कहेंगे कमिन बॉक्स में जरूर बताईएगा मैं हूँ फैजान आप देख रहे हैं सच के साँ